Karan Johar के कारण bigg boss के एक कंटेस्टेंट का करियर हुआ बर्बाद। कई लोगों ने कहा कि Karan Johar से जो पंगा लेता है Karan उसको बॉयकॉट कर देता है, जैसे कि कार्तिक आर्यन को अपने प्रोडक्शन हाउस से बॉयकॉट किया। इसके अलावा सुशांत सिंह राजपूत के लिए भी यही कहा गया था कि कैसे जो फिल्म स्क्रीन्स के लिए बनाई गई थी उस फिल्म को ओटीटी पर रिलीज कर दिया। हालांकि आज तो ओटीटी पावरफुल प्लेटफॉर्म बन गया है, लेकिन जिस वक्त सुशांत की फिल्म को ओटीटी पर रिलीज किया गया था तब वो माहौल नहीं हुआ था। अब bigg boss ओटीटी के कंटेस्टेंट हैं जो अक्सर वीकेंड के वार में Karan Johar को उल्टा जवाब देती थी और उससे उलझती थी। ऐसे में इस कंटेस्टेंट को अब उस झगड़े का रिजल्ट भुगतना पड़ रहा है। इस कंटेस्टेंट को अच्छा खेलने के बावजूद, विनिंग ट्रॉफी लेने के बावजूद शो का हिस्सा नहीं बनाया जा रहा है, जबकि कहा यह गया था कि ओटीटी पर जो टॉप फाइव कंटेस्टेंट्स होंगे उन्हें टीवी वाले शो में एंट्री मिल जाएगी। मैं बात कर रही हूं एक्ट्रेस दिव्या अग्रवाल की, जहां एक तरफ शमिता शेट्टी और निशांत भट्ट जो कि विनर्स नहीं थे, उसके बावजूद उन्हें इस शो में एंट्री मिल गई। वहीं दिव्या अग्रवाल को लेकर अभी तक कोई खबर नहीं आई है। इनफैक्ट खुद दिव्या ने इस बात को कंफर्म किया है कि शो के मेकर्स ने उन्हें अभी तक अप्रोच ही नहीं किया है। दिव्या इस शो का हिस्सा बनना चाहती थी, बिल्कुल तैयार बैठी थी कि कब शो से बुलावा आए, लेकिन अभी तक दिव्या को ये बुलावा नहीं आया है। जहां एक तरफ ये कहा जा रहा है कि Karan Johar के कारण दिव्या को इस शो में नहीं लिया गया है, वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि क्या पता दिव्या अभी बता नहीं रही हो और वाइल्ड कार्ड में दिव्या की एंट्री करवाई जाए।